एक और जहां मध्यप्रदेश के यससवी मुख्यमंत्री सिवराज सिंग चौहान द्वारा किसानों की सरकार कहते वे नहीं ठक रहे हैं वहीं दूसरी और बैठे जिम्मेदार अधिकारियों कर्मचारियों और पतवारियों के दोरा किस तरह से किसानों को परिशान किया जा रहा है जिसकी बानगी आपको नई गड़ी तहसील में देखने को मिल जाएगी नई गड़ी तहसील में इन दिनों दलालों का रात चल रहा है अधिकारी से लेकर कर्मचारी तक दलालों के चंगुल में फसे हुए हैं और दलालों के माध्यम से किसान लुट रहा है नई गड़ी तहसील के अंतरगत ग्राम चमडियान निवासी किसान रामलाल साहु ने हमारी टीम को बताया कि दो वर्स पूर मेरे द्वारा खेत के सीमांकन एवं नक्सा तर्मीम के लिए प्रक्रण दायर किया गया था लेकिन उनकी फाइल नई गड़ी तहसील से गायब हो गई जिसके कारण उन्हें दोबारा दावा बना कर प्रक्रण पेस किया गया लेकिन आज तक कोई कारिवाही नहीं हुई वहीं केवाईसी कराने के निए किसान तहसील कारियाले का चक्कर काट रहे हैं पटवारियों दोबारा ना तो फोन उठाया जाता है और ना ही हलके में कहीं पहुचते हैं जिसके कारण किसानों को परिशानियों का सामना करना पड़ता है नई गड़ी तहसील के अंतरगत ग्राम देवरी बगहलान निवासी सुभास पटेल ने बताया कि उनके खेत में चार माहपूर बोर्विल कराया गया था जिसके कनेक्शन के लिए खसरे में बोर्विल दर्ज होना चाहिए इसके बाद क्रिस विभाग से जल्द छमता प्रमार पत्र बनने के बाद विद्दुद विभाग द्वारा कनेक्शन प्रदान किया जाता है लेकिन किसान जब तहसीलदार प्रवेड पाटीदार द्वारा किसान को उल्टी गिंती पढ़ाते हुए कहा कि खेत में बिना बोर्विल के लिए विद्दुद विभाग द्वारा कनेक्शन प्रदान कर दिया जाता है जिससे इसपस्ट होता है कि तहसीलदार नई गड़ी पटवारी हलका हर्दी तिवरियान का बचाव करते हुए कहा कि पटवारी हलका हर्दी तिवरियान किसी ग्राम पंचायत की ग्राम सभा में गया हुआ है और किसान को भ्रमित किया जा रहा है वही किसान सुभास पटेल ने रीवा कलिक्टर से मांग करते हुए कहा कि ग्राम पंचायत हरदी तिवरियान में पदस्त पटवारी बंसराज सिंग को ततकाल हलके से हटाया जाए और दूसरे पटवारी की नियुक्ति की जाए ताकि किसानों का काम सही समय पर हो सके अब तो अब तो पूर्ण दूबारा मतलब दूबारा फाइल फेर गराएगे पूं दी है और पहले देह रहे हैं तो अब देह रहा है अब से अनोने इसमी हाँ अपना की पहले हेराएगे पूर्ण लिए है